हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल ओफीसियल एक्वेडियूम लवर्ट हेलो फ्रेंड मैं हुआर चुकता और मैं एक आपके लाए हूँ बहुत ही बड़िया टॉपिक जिसमें आपका कोई भी एक्वेडियूम हो आप उसमें अपनी कोई भी न्यूफिस या गोल्फिस या बिटा फिस आपकोई फिस हो तो कैसे एट करें तो फ्रेंड चलिए वीड आपको अपना जो है तो आपको क्या करना है आपको अपना जो है टेंपरिजर सेंट करना कम से कम आद्गंटे तक आपको अपना एक्वेडियूम में मच्छी डाले रखना है तो फ्रेंड्स आपको आदे घंटे तक अपने एक्वेडियूम में मच्छी पैकिट जो आप पॉलिथिन में लाए हो उसको उसके एक्वेडियूम ऐसे रख दे हैं बगरना नहीं डालेंगे तो बढ़िया रहा गया क्योंकि उसके यहां पर कैसा क्या पानी हो किस भी मचली में कैसे हुआ रही हो तो फ्रेंड्स आप देख कर लें और जब भी आप मचली लेने जाएं तो उसको देखें गोर से कि उसमें किसी तरीका का रेड़ स्पोर्ट ना बगख नहीं लगे हो तो तो वो चीज़ जेख़ लें और फ्रेंड्स लेने जाएं तो अच्छी ओप अध हो जों यहां जोब वाके काऊ रहुंद्ड में निकादि में ने संस्क्त बढ़िये और ऐससी तो महीए दो आफ जिए और चाहें तो आप पानी निकाली सकते हैं उसमें आपको एक एच लेना नोगी मेडिसन आता है और आपको सॉल्ट लेना उससे होता है अगर कोई मचली के ऊपर कोई आपका व्यक्तिरिया या या कुछ भी होगा तो वहीं पर खतम होगा टेंक आइड कर दी है अब जब आप एड कर दें तो लЭ्ड को बंद कर लाइट ओन होने से होता गया है कि कोई भी आप निव फिस लाते हैं तो थोड़ा डिप्रेशन में होती है कि कहां नहीं जाए तो चक्र में आप को जो है जब भी आप फिस अट करें लिए तो लाइट को बंद कर दें हो सकता है आप एक जो दिन लाइट को बंद रखें कोई नहीं है लेकिन यह सही रहता है फिस के लिए भी और टेंक्स के विलीट के होगी आप निव फिस लाइए हैं और उसको लाइट जलाएंगे तो वो टेप्रेशन में तो चुपेगी दर दर डुकेगी जैसे आप देख रहे मेरी मचलियां दोनों फिल्टर के नीचे चुप नहीं है तो उसी तरीके से आप उसको लाइट बंद कर दें मैंने तो अभी इसलिए कोल रखे क्योंकि मैं बीडियो सूट कर रहा हूं लेकिन बीडियो सूट होने से पहले ही या में बाल में बंद कर दूंगा लाइट को और फ्रेंड्स आप जिस दिन भी न्यू फिस बाला होगा उसने किस टाइम पर फीड कर आए हुए कैसे करा दो तो आप नेश्ट डे से फीड कर आए और फ्रेंड्स आप जेनी न्यू मचली लाएं तो आप अपने एक्वेरियम में हाथ डालें ऐसा कभी ना करें ऐसे मचली बहुत ज्यादा डिप्रेशन माया जाती है और उससे आपकी मचली मर भी सकती है तो फ्रेंड्स आप अक्वेरियम में ज्यादा हाथ बाद ना डालें और जब आप न्यू प्रेसेट करें तो उसकी लाइट वगएरा जो है वो बन पर आप कभी भी बिना टैंक को साइकल करें अपनी मचलिया एड़ ना करें क्योंकि कि nearaktion करने से मचलिया प्रकाश चौरें को साइकल करें खरऊ तो साइकल होता खहता है अब उसको टैंक टेंग को सेट-प कर दें लेकिन उसमें मचलिया एड़ ना करें मचलिया अप उसको चाहर दाने जो फिस. फूर होता है उसके डालते रहें जिससे कि उसमें बैक्ट त यह बन जाएगा आपका 14 पंदेंदर वेक्ट्रिया बन जाएगा फिर आप उसमें जो है न्यूफिस एड़ कीजिए मेरा तो फ्रेंट्स ऐसा था मेरे पास जो मेरा पुराना एकुरियूम था उसका मैंने फिल्टर इसमें यूट किया है आप ऐसा भी कर सकते हैं अगर आपक मेरे फ्रेंट्स तो उसके पास करो जो झौस albums हो रहाँ तो आप फिल्टर को अपने यायकारियो में लगा सकते हैं तो यह 9 फिल्टरिया होगा यूफिस नाट थैरे में तक सर्वाइब कर पाए रो जो फैन्स में ज सकते हों थे लिए अगर आपको वीडियो यह लगे करना और फ्रेंड्स वीडियो को मैंने लाइट आफ कर दिये क्योंकि मैं निचाता है अब यह देखिया आप मचली कैसे बाहर निकलने लेगी तो फ्रेंड्स फस्टे डेख वीडियो ना करां और मचली में ख्याल रखें अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हूँ तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दवाना ना भूलें जिससे की कोई भी न्यू वीडियो आप मिस ना करें और फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाइफ रेंड्स